आज और सब्सक्राइब करने के पस सात बल आईकेन पर क्लिक करके nootification कोन कर ले ताकि आने वाले सब tiers अपडेट आपको nootification द्वारा मिल जाए दोस्तो कल हमने बताय था आपको 6 पोल 960 आर्पियम में 18 कौईल का double delta डबल पैरलर कनेक्शन थिरी फेस मोटर का इंडेक्शन मोटर का आज हम आपको बताएंगे 18 कोईलो का 6 पैरलर कनेक्शन कल दो पैरलर का बताया था आज 6 पैरलर का बताएंगे हम आपको 18 कोईलो का है वही 960 RPM में है ठीक है और ये वो मोटर होती है कल हमने जो मोटर बताई थ वे 10 से 50 HP तक की है आज की जो मोटर है वो बड़ी मोटर है ठीक है 50 HP से ज़्यादा ही है ठीक है तो उनमें एक कनेक्शन दिया जाता है तो चली सुरू करते हैं हमने यहाँ पे टोटल 18 कॉयल्स बनाए हैं इसके हर कॉयल के 2 पॉयंट है पहला इनर पॉयंट लेट साइड कॉयल के राइट साइड वाला पॉयंट है आउटर पॉयंट तो इसको हम 6 पैलर में करेंगी तो शुरू करते हैं पहले कॉयल से पहले कॉयल का जो इनर तार है उसको आपको पकड़ना है ठीक है अब आपको एक से चार में जाना है ऐसे एक, दो, तीन, चार चोथे का आउटर आपको पकड़ना है फिर आपको एक से चार में जाना है एक, दो, तीन, चार फिर आपको इनर पकड़ना है फिर आपको एक से चार में जाना फिर आपको आउटर लेना है फिर आपको ऐसे ही एक दो तीन चार फिर आपको इनर लेना है एक दो तीन चार फिर आपको आउटर लेना है तो आप जहां से शुरू कर रहे है आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं आप यहां से भी शुरू कर सकते हैं यहां से भी connection देना शुरू कर सकते हैं वो आपकी merge है लेकिन चलना ऐसे ही है जिसे पहला आपने पकड़ा पहले coil का inner पकड़ा फिर इस से अगले coil आपने जो पकड़नी छे कोईल पकड़ने 1 2 3 4 5 6 और इनके एक एक तार ले लेने हैं इनर आउटर इनर आउटर करके और उनको सोट कर देना है सभी को ठीक है यह सोट हो गया इन सारी पिनों को जो पकड़ी हैं इनको सोट कर देना है सारी तारों को अब यह हमारा एक पॉइंट यहां पर बन जाता है यह जो पॉइंट है एवन है तो दोस्तो हमारा एक एवन पॉइंट बन गया है यह शिक्स पैरलर इसलिए बोला जाता है क्योंकि हर कोईल का एक एक तार लिया गया है ठीक है सभी कोईल में हम डिरेक्ट ली करेंट दे रहे हैं तो इसलिए इसको शिक्स पैरलर बोल रहे हैं अब हमने ये वन पॉइंट बनाया है अब दूसरा पॉइंट हम तयार करेंगी जिसको नाम देंगे एटू पॉइंट ठीक है फिर से हमें वही कार वही करनी है वही कारी करना है पहले हमने इनर आउटर इनर आउटर इनर आउटर ऐसे जोड़ा है अब आउटर इनर आउटर इनर ऐसे जोड़ को तो पहले से ही शुरू करते हैं पचे हुए सारे पॉइंट ले लेने आपको जिन जिन सेट में कनेक्शन किया था वही एक से चार वाला सिस्टम करना है ठीक है तो एक से चार वाला सभी को एक पॉइंट ले लिया है और सभी को हम सोट करेंगे ठीक है सोट कर दिया है उसके बाद सोट करना है सभी को सोट करना है ठीक है और यह जो दूसरा पॉइंट है यह दूसरा जो सोट हमने किया है इसको तो यह पॉइंट बन जाएगा हमारा एट टू पॉइंट ठीक है तो हमारा एट एट टू बन गया है अब हम बी पे चलते हैं बी वन पे तो इसमें हम बी वन बनाते हैं यहां पहले से हमने स्टार्ट किया था तो इस पहले को छोड़ देना है ठीक है इससे अगला भी छोड़ देना है फिर अगला पगटना है तो यहां से हम स्टार्ट करेंगे दोस्तो ठीक है B1 बनाते हैं तो हमने inner तार लिया ठीक है पहले के बाद एक छोड़ के पहले सेट जो हमने बनाया था पहले सुरू गया था उसके बाद एक छोड़ देना है फिर अगला पकटना इसका inner ले लेना है फिर एक से चार वोई एक दो तीन चार इसका outer ठीक है फिर एक दो तीन चार फिर inner सेम तरीके से inner outer ऐसे ऐसे पकड़ना है करके outer के बाद inner ठीक है देखिए दुबार ऐसे देखिए inner outer inner आउटर इनर और फिर आउटर गिल लेना है एक से चार होना चाहिए यह मैंने कलर इसलिए बनाए है ताकि आपको अच्छे से समझ में आजाए कोई uhh ना हो यहांसे तो एक तो एक दो तीन चाहर फिर एक दो तीन चाहर एक दो यह तो दोस्ट कीप कर मैं जोड़ना है मतलब फिर इन सब को सोट करना है पहले की तरह यह हमारा बन गया है पॉइंट बीवन ठीक है अब इन सेट के यह छे के छे सेट है इन के के तार हमने चोड़ा है बाग की बचे हुए तारों को भी हम सारे को एक साथ सोट करेंगे जैसे हमने पहले किया था अब इनको सब को सोट कर देना है ठीक है अब इनको साथ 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 जड़ा है झाल झाल ठीक है यहां सोट नहीं होगा यह दूसरा पॉइंट है बीट्ट पॉइंट तो हमने एवन एट्टू बीवन बीट्टू दो बना दिये हैं अब सी पे चलते हैं तो अब देखिए इधर तो थोड़ी से जगे भर गई है इधर बना देते हैं बाग की डाइग्राम तो अब आपको एक, दो, तीन, चार ठीक है? यहां से हम स्टार्ट करते हैं डाइग्राम बनाना वैसे आप कहीं से भी कर सकते हो हम यहां से बना के दिखा रहे हैं तो आपको सबसे पहले इनर पॉइंट लेना है इनर, फिर आउटर, इनर, आउटर, इनर, और फिर इसका आउटर ठीक है? सभी को सोट कर लेना है यह पॉइंट जो मनता है वो है अब इनके जो बाकी बचे हुए पिन है उनको भी हम सोट करेंगे कि यह जो मनता है इनर, यहुए अजए बचा इनर, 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 इनल इनरे, इनर, इनर, इ हम पॉइंटित लेके थे इनर ये पोइंट जो है ठीक है C2 हो गया C1 and C2 A1, A2 B1, B2 C1, C2 ये छे तार हमारे निकलाती है तो ये हो गया 6 पैरलर 6 पैरलर कनेक्शिन A1 A2 B1 B2 C1 C2 ये हमारे 6 पोइंट निकलाते हैं जो कि मोटर के अंदर फिर बाहर उसको स्टार डेल्टा में कनवाट किया जाता है तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 18 कोईल 6 पैरलर है ये 902 960 RPM में 3 पैर्ज मोटर में ठीक है तो दोस्तों जो ये पोइंट निकले हैं A1 A2 B1 B2 C1 C2 ये 6 पोइंट होते हैं ठीक है पिछला डाइगराम भी हम आपको दिखा रहे हैं इसमें भी ये पोइंट निकले थे अब इनको स्टार डेल्टा करने का तरीका भी में एक छोटा सा पार्ट बनाके बताऊंगा वीडियो का फिलम भी हो जाएगी नहीं इसमें बताऊंगा तो ठीक है तो इस तरह से आप 3 पेस मोटर में 960 RPM की जो मोटर है उसमें ये है कनेक्शन कर सकते हो ये 6 पैरलर कनेक्शन है ठीक है तो आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करके ज़रूर बताए और पसंद आई हो तो लाइक करे दोस्तों में सेर करे चैनल को सब्सक्राइब करे फिर मिलेंगे अन्य वीडियो के साथ जय हिन जय भारत